Good morning, myself Doctor Suraj Singh. I am working as a consultant cardiologist in AMRITDHARA My Hospital. आज मैं आप लोगों को Pacemaker के बारे में बताता हूँ। Pacemaker क्या होता है और इसकी ज़रूरत कब पड़ती है। Pacemaker दो तरह का Pacemaker होता है, एक Temporary Pacemaker, एक Permanent Pacemaker होता है। अ, इसके पहले जैसे कोई पेशेंट आता है, सपोज़ इमरजेंसी में पेशेंट आया heart ब्लॉक से, तो heart ब्लॉक से जब पेशेंट आता है जिसमें heart की धड़कनें कम हो जाती है, वो साठ के नीचे ज़्यादा कम हो जाता है, तब हम Pacemaker लगाते हैं। तो जब इमरजेंसी में पेशेंट में आता है तो हम Pacemaker परक्यूटेनियस लगाते हैं, जिसे टेम्प्रेरी यूज़ करते हैं। ये परक्यूटेनियस का पेस पेड है जो हम इमरजेंसी में लगाते हैं। ये लगाने के बाद में हम Temporary Pacemaker के लिए पेशेंट को कैथ लैब में शिफ्ट करते हैं। Temporary Pacemaker हमारे पास दो तरह का Temporary Pacemaker है, एक Single Chamber Temporary Pacemaker है और एक हमारे पास Dual Chamber Pacemaker है। Single Chamber Pacemaker क्या होता है? सिंगल Single चैम्बर जो Pacemaker होता है ये हम वेंट्रिकल में लगाते हैं। ये Temporary Pacemaker फॉर कुछ समय के लिए ही लगाते हैं, जब तक कि वो हमें Permanent Pacemaker की ज़रूरत ना पड़ जाए। Temporary Pacemaker में ये होता है कि हम जब Temporary Pacemaker लगाते हैं तो उसमें क्या होता है कि हमें कुछ समय देखना रहता है कि कुछ कुछ केसेस में जो कंप्लीट heart ब्लॉक रिवर्सिबल हो जाता है। सपोज़ जैसे कि medical डिजीज़ होते हैं जिसमें इलेक्ट्रोलाइट्स इम्बैलेंस होते हैं, उसमें कंप्लीट heart ब्लॉक रिवर्सिबल हो जाता है। उस कंडीशन में हम Temporary Pacemaker कुछ समय तक लगा के उसे निकाल देते हैं। अगर इन केस अगर उनका कंप्लीट heart ब्लॉक रिवर्सिबल नहीं होता, उस केस में हमें Permanent Pacemaker की ज़रूरत पड़ती है। Permanent Pacemaker और Temporary Pacemaker दोनों हम कैथ लैब में लगाते हैं, जिसमें क्या होता है, उसमें एक लीड होती है जो heart के अंदर जाता है वेंट्रिकल्स में, और उसका एक बैटरी होता है जो बाहर लगा हुआ रहता है, उससे हम कनेक्ट करते हैं जिससे heart बीट अपनी चलती है। और एक Temporary Pacemaker होता है जिसमें डुअल चैम्बर होता है। डुअल चैम्बर में क्या होता है कि इसमें दो तारें होती हैं जो heart के दो चैम्बर में जाता है, एक वेंट्रिकल में जाता है और एक एट्रिया में जाता है। तो ये दोनों तरह से heart को सपोर्ट करता है। आइडियली हम लोग Single Chamber ventricle pacing prefer करते हैं क्योंकि मोस्ट ऑफ द पेशेंट में एट्रियल रेट ठीक होता है, इसलिए हम Single Chamber VVI prefer करते हैं। जिन पेशेंट में ये कंप्लीट heart ब्लॉक रिवर्सिबल नहीं होता उसमें हम Permanent Pacemaker लगाते हैं। Permanent Pacemaker में क्या होता है कि उसके जो लीड होंगे और जो बैटरी होते हैं दोनों heart के अंदर जाते हैं, मतलब लीड अंदर जाएँगे और जो बैटरी होती है वो चेस्ट पे लगता है। Permanent Pacemaker में पेशेंट के लिए वो ये प्रोसीजर के लिए हमें दो या तीन दिन तक पेशेंट को रखना पड़ता है Permanent Pacemaker लगाने के बाद में। और Permanent Pacemaker लगाने के बाद में पेशेंट को हम डिस्चार्ज कर देते हैं, जिससे उसे और कोई सपोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती है Temporary Pacemaker की, क्योंकि Permanent Pacemaker से ही उनकी heart बीट चलते रहती है। Permanent Pacemaker एक लाइफ सेविंग प्रोसीजर होता है। जिस पेशेंट में heart की रेट साठ से नीचे चले जाती है, उस ऐसे पेशेंट में Permanent Pacemaker की ज़रूरत पड़ती है।
जिन पेशेंट में आ, जैसे कि पेशेंट को बार बार चक्कर आ रहे हैं और हार्ट बीट उनकी कम हो रही है तो ऐसे पेशेंट को अपने नियरेस्ट hospital में कार्डियोलॉजी से कंसल्ट करना चाहिए और कंसल्ट करने के बाद में तुरंत ईसीजी करवाना चाहिए, जिससे हम हार्ट ब्लॉक को डायग्नोज कर सकें। अगर आपकी धड़कन हार्ट साठ से नीचे आ रही है, ऐसे पेशेंट को एडमिट होना चाहिए और इन पेशेंट को हमें temporary pacemaker as well as permanent pacemaker की ज़रूरत पड़ती है। Thank you.